बोलिए मर्यादा पुर्शोत्तम श्रीराम की जै जै श्रीराम आप सभी को दिशेरे की बहुत बहुत शुप काम नाएं बस कुछ घंटो बाद रावर दहन होगा और मैं हमेशा की तरह आपके लिए इस तोहां से जुड़ी अचूग जानकारियां लेकर आई हूँ यह दिशेरा आपकी जिन्दगी को कैसे बदल कर रख सकता है या आपके परिवार में कैसे खुश्या आएंगी आईए जानते हैं आज आपको बताऊंगी वो तरीका जिससे आपके अंदर सच्चाई आएगी आप राम जी जैसे बनेंगे और गंदगी आपसे दूर होगी आज दिशेरे के खास दिन आपको हनुमान कृपा दिलाने वाला तरीका भी बताया जाएगा और दिशेरे पर शुप काम कौन से बनेंगे वो भी बताया जाएगा आज दिशेहरे का दिन है और आज मैं आपको रातो रात किसमत बदलने वाले पांच महा उपाई बताऊंगी चिनके बारे में रावण सहिता में लिखा गया है आज का पहला महा उपाई जानी है क्या कुबेर का ख़जाना पाना चाहते हैं रावड सहिता में जो उपाए रावड ने लिखे हैं वो जाने, एक मंटर बता रहे हूं उसका जाब तीन महीने तक करना है, डेली मंतर का जाब सिरफ 108 बार करना है, मंतर करते समें अपने पास धनलक्ש미 कौरी रखें, तीन महीने हो जाएं तो ये कौरी अपने तेजोरी में यह जहां पर भी आप पैसा रखते हैं महां रखें इस सुपाय से जीवन भर आपको पैसों की कमी नहीं होगी मंतर है और हाँ इस सुपाय का मतलब यह नहीं है कि कुबेर का खजाना मिल जाएगा इसका मतलब यह है कि पैसे घर आएंगे माला माल बनेंगे यह तस्वीर तो पिछले साल की हैं लेकिन हाजारों सालों से इसी तरह रावर दहन होता आ रहा है आपके लिए जानना बहुत जरूरी है कि आखित दिशेरे का त्योहान मनाया आगी हो जाता है अपने बच्चों को जरूर बताईए उनके उपनी परंपरा का पता होना चाहिए सकंद पुरान के अनुसार मा पारवती ने नौ दिन तक राक्षस महिशा सुर से यूद करने के दसवे दिनों से मारा इसलिए दिशेरा मनाया जाता है इसमें हमारे लिए संदेश चिपा है कि हमें भी मा की कृपा से अपनी इंद्रियों की मनमानी को कंट्रोल करके उन्हें जीत सकते हैं इस दिन भगवान श्री राम ने रावन को मारा रावन की पुतले चलाकर इस दिन जीत का उत्सब मनाया जाता है आज के दिन भगवांच्री राम को रियात करते हुए संकल्प लेना चाहिए कि हम इस साल अपने अंदर के रावण का अंतकर की राम राज यानि की positive qualities को मौका देंगे रावण को दशानन के नाम से भी जाना जाता है दशानन यानि की दस सिर वाला रावण के दस सिर तो ताकत का प्रतीक थे लेकिन अगर आपके अंदर दस बुराईया हैं तो आपका कभी भला नहीं हो सकता आपको आज दिशेरे की दिन अपने अंदर किन दस बुराईयों का व करें किसी चीज को लेकर इतना अकर्षित ना हूं कि उसके ना मिलने पर मन में निदाशा हो लालच लालच को छोड़ें जादा लालच करने से हमेशा नुकसान होता है घमंड यानि कि ओवर प्राइड घमंड का त्यार करें घमंड में आदमी के रिष्टे कहीं खो जाते हैं स जादा रोमैंटिक होना हमेशा आपको नीचे ले जाता है इसके शिकार जादा तर व्यक्ति सफलता हासिल नहीं कर पाते हैं इर्षा को खुद से पोसोदूर रखें इर्षा करने वाला मनुश्य हमेशा दुखी रहता है क्यूंकि उसे अपने आसपास की खुशी दिखती ह भी नहीं है स्वार्थ सेल्फिशनेस स्वार्थ एक तरह से सफलता के लिए स्पीड ब्रेकर है आपको ऐसे व्यक्तियों से भी बच के रहना चाहिए और खुद को भी स्वार्थी बनने से रोकना चाहिए अगला है अन्याय इंजस्टिस दूसरों के साथ अन्याय मतलब ना क्रूर्था आपके अंदर की प्यार की भावना को खत्म कर देती है जिसके दिल में प्यार और रहम नहीं वो इनसान नहीं कहलाता अंकार इगो अंकार यानिकी अपने अंदर मैं की भावना ना आने देना अंकार से मनिश्य की बुद्धी नश्ट हो जाती है अंकार से ग्य सहिता में लिखा है कि आप चाहते हैं कि साल भर आपको धन का आपके घर भंडारा भी भरा रहे सुख सुविधाओं की कमी ना हो तो आप ये महा उपाई कीजिए किसी भी शुबमा उरत जैसे दिपावली अक्षरत्रत्या होली की रात ये समय उपाई की आजाना चाहिए दिपावली की रात में ये उपाई अच्छा फल देता है उपाई क्या है बताते हैं दिपावली की रात कुमकुम या अश्टगंद से ठाली पर मंतर लिखें ओम-ी श रीम-ीम महा-लक्ष्मी महा-सरसति मम-ग्रह-आगच-आगच, रीम-नमहा फिर किसी साफ आसन पर बैठ कर रुद्राक्ष की माला या कमल गटे की माला के साथ मंत्र का जाप करें मंत्र जाप की संख्या कम से कम 108 होनी चाहिए जादा से जादा इस मंत्र की आप श्रद्धा अनुसार गिंती को बढ़ा सकते हैं इस उपाय से आपकी घर में महालक्षमी की कृपा बरसने चाहते हैं तो आपको वो कौन से गुण अपनाने होंगे आये जानते हैं यकीन मानिए अगर आपने ये गुण अपना लिए तो सफलता आपको जरूर मिलेगी है हमेशा सब्ते बोलें शमा करने की भावना को अपने अंदर लाएं सहन शीलता बेहत जरूरी है हर हाल में अच्छा विवार करना दिशेरे के दिन सिरफ इसले खास नहीं है क्योंकि इस दिन रावन दहन होता है बलकि ये दिन बहुत ही खास है ये बहुत ही शुप है बहुत ही लगी है आई आपको बताती हूं कि मैं ये सब क्यों कह रही हूं इस दिन अगर कोई नया काम शुरू क किया जाता है तो वो सफलता लाता है जैसे नई बिल्डिंग की फाउंडेशन बनाना नई कमर्शल करना ओपनिंग करना बच्चे की नई पढ़ाई की शुरुआत जैसे कोई भी शुप काम विजव दश्मी पर रावण कुमकरण और मेगनात का पुतला जलाया जाता है लेकिन ये सिर्फ एक मानिता नहीं है इसके पीछे साइंटिफिक रीजन भी है जिससे आपको समझना उत्तर भारत में दिशेहरे के बाद मौसम का गरण मिसाज बदलने लगता है सर्दियों की शुरुआत में इंफेक्शन के चैंसे जादा रहते हैं रावण, मेगनात और कुमकरण के पुतले जलाने और साथ-साथ आतिश बाजी से हवा में जो फॉस्फरस की मात्रहें बाद ना किया जाएए कैसे हो सकता है आएए आपको वो पाई बताती हूं जिसे करने से आपको हनुमान जी और राम जी की क्रिपा एक साथ मिलेगी बजरंग बली और श्री राम को एक साथ प्रसंद करने के लिए सबसे सरल और अचूक उपाए हैं आपको हर मंगलवार सुन्दरकांड का पाथ करना होगा सुन्दरकांड रमायन का वो हिस्सा है जब हनुमान जी माता सीता को खोजने लंका गए थे और लंका में उन्होंने आग लगा दी थी हनुमान चालिसा का पाथ भी आप कर सकते हैं लेकिन सुन्दरकांड का पाथ भी सबसे अच्छा उपाए हैं इससे उनकी क्रिपा बहुत जल्दी प्राप्त होती है दुखों को हरने और मानसिक शांती के लिए भी ये पाथ किया जाता है हनुमान जी से प्रसंद होने के की भी क्रिपा मिलती है इस तरह हर परिशानी को दूर और जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए सुन्दरकांड का पाथ एक श्रेष्ट और सरल उपाई है शो में आगे बढ़ते हैं और आप मैं आपको आज का तीसरा माहा उपाई क्या है ये बताती हूं तो रावर्ट सहिता का ये सवाल कहता है कि आपको क्या हर तरफ से पैसा चाहिए जिसे कहते हैं दसो दिशाओं से पैसा चाहिए ये माहा उपाई दिवावली के दिन किया ज आप करें ओम नमो भगवती पद्म पद्मावी ओम रीम ओम ओम पूर्वाय दक्षणाय उत्तराय आश पूर्याय सर्वजन वश्य कुरु कुरु स्वाहा इस मंत्र काप्स को 108 बार जाप करना है इसके बाद दसों दिशाओं में दस-दस बार फूंक मारनी है इस उपाय से चारों तरफ से वैसा प्राप्त होता है नीन से जगने के बार पलंक से उतरना नहीं है यह बात जरूर ध्यान रखें अभी तो बहुत सी बाते करनी है लेकिन पहले कुछ खास शेर करती हो और आज हम आये हैं स् रिवाना जूलरी में आये हैं और यहां इतनी सारी चीज़ें कि मेरी आखें ऐसी चौंद्या गई है मुझे समझ ही नहीं आ रहा है कि मैं क्या ट्राइ करूं क्या लूँ टैंपल जूलरी है जो यहां का में अट्रेक्शन है और इतनी कमाल कमाल की जूलरी है कि मैं सोच रह कहां से ट्राइ किया जाए मतलब एरिंग पहले पहनू या इनकी एक जो सबसे बड़ी खासियत है ये चले जो मैंने पहली बार देखे हैं इतनी सुंदर बने हुए क्या डिजाइन है क्यों ने ये ट्राइ करें ये कैसे लग रहा है ये बहुत सुंदर है और इसमें टेम्पल का भी थोड़ा स्टाइलिंग नजर आ रहा है तो टेम्पल जूल्री में जिसमें हमारे भगवान जिस भी जूल्री में होंगे वो डिजाइन इनोंने जो नाम रखा है उसका टेम्पल जूल्री तो मैं इसे ट्राइ करना शुरू करती हूं ये आइटिंक रिवाना जूल्र की खासियत है कि आपको देखकर ऐसा लगेगा कि बहुत कुछ आपने पहना हुआ है लेकिन पहनने के बाद वो वेट आपको फील नहीं होता है तो प्रिटी कि वाव मतलब मैं क्या बोलsz के बारे में ये बहुत ही सुंदर चुकर है मतलब मैंने ऐसा आज तक कभी कुछ नहीं पहना एक मुझे यह भी बहुत अच्छा लग रहा है बहुत ही सुन्दर ये थोड़ा सा है वी है लेकिन बहुत ही सुन्दर है इतना वजन में सोने के लिए बेर कर सकते हूं मुझे ऐसा लग रहा है कि आगरा के ताजमल से ये चीज़े उठकर में आ गई है ये इस तरह से आप पहन सकते हैं इस अकेले भी आप पहन सकते हैं चेन के साथ में या नॉमल कोई कलरफुल स्टोंस के साथ में इससे अगर पहन लेंगे तो ये कितना खुबसूरत लगने वाला है मैं तो सोच कि मुझे बहुत मजा आ रहा है तो महालक्ष्मी माता है तो बहुत ही सुंदर है तो विज्यादश्मी पर इससे बहतर घर ले जाने के लिए कुछ नहीं हो सकता सभी को स्वाती अनन की तरफ से धेल सारी विज्यादश्मी की शुपकाम है आपके भागी को चमकाने वाला रावण सहीता का चौथा महा उपाई भी जान लीजे क्या आपका पैसा खो गया है मतलब आपकी जेब में पैसा नहीं ठिकता रावण सहीता में एक मंत्र लिखा है ओम नमो विग्न विनाशाय निधी दर्शन कुरु कुरु स्वाहा इस मंत्र का 10,000 जाप करने से आपको आपका खोया वाधन मिल जाएगा और अगर आपकी जमापुझी भी लगातार कम हो रही है तो इस मंत्र से इस मंत्र के जाप से पैसे में ठहरा आप भी आएगा और नया धन पाने के सैयोग भी बनेंगे आईए बात करते हैं आज की स्पेशल आस्टो टिप का रावट दहन के समय जिनको एडिक्शन्स की आदत हो जिससे आलकोहल हो गई, किसी भी तरीकी का नशा हो गया, सिग्रेट हो गई इसकी पोटली बनाकर इसको एक ब्राउन या काले कलर के कपड़े में साथ गाट से टाइट बानकर रावट दहन के समय अपने ही घर में आग लगा कर या अगर रावट दहन जब हो जाता है, जब पुरा जल जाता है तो अपने अडिक्शन को यूं हाथ करके उसमें डाल द जिसे वो परिशान है और उपाई जालना चाहती है, हजबन का दियावा कोई भी नोट, चाहे 10 का हो, चाहे 100 का हो, लपेट की नौर्थ इस डारिक्शन में अपनी विश लिखकर वाइट एंवलप में चिपका दीजे, और वहीं पर मा सरस्वती की फोटो रख दीजे, आप को फर्ग दिखने लगेगा, एंटर्टेन्मिंट की बात हम बात में करेंगे, पहले आपके कल को अच्छा करते हैं, कल क्या खास करना है आपने मुझसे जानिए, सबसे पहले मेश राशी की बात, मेश राशी के लोग, कल आप किसी की भी चुगली ना करें, लग साथ दे र आमान का यूज ना करें, लग साथ दे रहा हैं आपका 68%, करक राशी के लोग, काले कपड़े अवोइट कीजे आप, भागे साथ दे रहा हैं आपका 71%, सिंग राशी के लोग, गरीबों को दाल दान करें, भागे साथ दे रहा हैं आपका 73%, कन्या राशी के लोग, सुन्दर क का नाम लीजे लग साथ दे रहा है आपका 76% विश्चिक राशी के लोग गाड़ी ध्यान से चलाइए भाग्य साथ दे रहा है आपका 64% धनु राशी के लोग शनी देव को प्रणाम करें लग साथ दे रहा है आपका 69% मकर राशी के लोग ज्यादा पैसे खर्च ना करें किस किसमत साथ दे रहे हैं आपका 55% कुम राशी के लोग ट्राफिक नियमों का पालन कीजिए आप लग साथ दे रहा हैं आपका 62% और मीन राशी के लोग अपने काम में जल्दबाजी बिलकुल ना करें लग साथ दे रहा हैं आपका 60% जानते हैं आज का पांचवा महा उपाए क्या आपकी दुकान को बुरी नजर लगी हैं मुनाफ़ा घट गया हैं शनीवार और मंगलवार कोई उपाए करें इस उपाए को करने के लिए एक काले घोड़े की नाल ले और इस पर जल्च रग दें आप थोड़ा चमेली का तेल और उसमें सिंदूर को मिला दें इस लेप को घोड़े की नाल पर लगा दें अब इस नाल को एक काला कपड़ा बांद कर पट्रे में रख दें अब एक कटोरी काला उड़त ले और उसे पट्रे के सामने रख दें अब एक लोटे में जल ले पांच अगर बत्ती ले अब ज गुरु संगत मेरी भगत चले मंतर इश्वरी बचा इस उपाई को करने से आपकी दुकान पहले की तरह चलने लगेगी कल हम बात करेंगे आपकी कुनली में आपकी कुनली में कोई दोश है या नहीं वो श्रापित है या नहीं उसमें क्या प्रॉब्लम्स है कैसे दूर करना है यह हम कल जानेंगे अब मुझे इजाज़त दीजिए अपना दिशेरा अच्छे से मनाईए खयाल रखिए बाइबाइ आपके यह श्री दाम